एक बार की बात है, हरी भरी पहाड़ियों के बीच बसे एक छोटे से गांव में लिली नाम की एक जिज्ञासु युवा लड़की रहती थी। लिली के पास विलक्षण कल्पनाशक्ति और दयालुता से भरा दिल था। घूमने के लिए उसकी पसंदीदा जगह गांव की सीमा से लगा जादुई जंगल था। एक धूप वाली सुबह, जब पक्षी अपनी मधुर धुनें गा रहे थे, लिली ने जंगल में पहले से कहीं अधिक गहराई में जाने का फैसला किया। उसने अपना फटा हुआ लाल लबादा पहना था, जो उसकी दादी से एक उपहार था, और ताज़ा पके हुए कुकीज से भरी एक छोटी टोकरी ले गई थी। जैसे जैसे वह जंगल की गहराई में चली गई, पेड़ ऊंचे हो गए और सूरज की रोशनी पत्तियों के माध्यम से छनकर प्रकाश और छाया का एक जादुई खेल बना रही थी। लिली अपने चारों ओर की सुंदरता और पत्तों की सरसराहट और चहचहाने वाले कीड़ों की आवाज़ से मंत्रमुग्ध थी। जल्द ही वह एक साफ स्थान पर पहुंची जहां मनमोहक वुडलैंड प्राणियों का एक समूह इकट्ठा हुआ था। वहां खरगोश, गिलहरियां और यहां तक कि एक बुद्धिमान बूढ़ा उल्लू भी एक शाखा पर बैठा हुआ था। वे सभी थोड़ी दुविधा में थे। उनका प्रिय बुजुर्ग थियोडोर नाम का एक कछुआ उसकी पीठ पर फंस गया था और पलट नहीं सकता था। लिली मदद के लिए दौड़ी। कोमल हाथों से उसने सावधानी से थियोडोर को सीधा कर दिया और जंगल के जीव खुशी से झूम उठे। कृतज्ञता में जानवरों ने लिली के साथ अपनी कहानियां साझा की। खरगोशों ने घास के मैदानों में दौड़ के बारे में बात की, गिलहरियों ने अपने बलूत के खजाने की खोज के बारे में बात की और उल्लू ने जंगल के रहस्यों के बारे में ज्ञान साझा किया। जैसे ही सूरज डूबने लगा, लिली को एहसास हुआ कि घर लौटने का समय हो गया है। उसने अपने नए दोस्तों को अलविदा कहा और गांव की ओर वापस यात्रा शुरू कर दी। रास्ते में उसने देखा कि उसकी कुकीज़ की टोकरी खाली थी। उसने उन्हें जरूरतमंद प्राणियों के साथ साझा किया था और उसका दिल भर गया था। लिली ने मंत्रमुग्ध जंगल का दौरा करना जारी रखा, नए दोस्त बनाए और प्रकृति के चमत्कारों के बारे में और अधिक सीखा। उनके साहसिक कार्य दयालुता, जिज्ञासा और हमारे चारों ओर मौजूद जादू की खोज की खुशी से भरे हुए थे। और इसलिए उस छोटे से गांव में जादुई जंगल से दोस्ती करने वाली लड़की लिली की किंवदंती का जन्म हुआ और उनकी कहानी पीढ़ियों को बताई जाएगी, उन्हें दयालुता की शक्ति और प्राकृतिक दुनिया की सुंदरता की याद दिलाएगी। शीर्षक द हॉन्टेड हाउस। एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में सड़क के अंत में एक पुराना परित्यक्त घर था। स्थानीय लोगों ने कहा कि यह भूथा है, लेकिन दो जिज्ञासु किशोरों सारा और डेविड ने इसकी जांच करने का फैसला किया। अक्टूबर की एक सर्द शाम फ्लैशलाइट से लैस होकर वे घर में दाखिल हुए। अंदर की हवा बर्फीली थी और वे हल्की फुसफुसाहटें सुन सकते थे। अपने डर को नजरअंदाज करते हुए वे आगे बढ़े। अचानक एक ठंडी हवा ने उनके पीछे दरवाजा जोर से बंद कर दिया। फंसकर उन्होंने अंधेरे डरावने कमरों की खोजबीन की। एक में उन्हें धूल भरा फोटो एल्बम मिला। जैसे ही उन्होंने इसे पलटा, उन्होंने एक खुशहाल परिवार की तस्वीरें देखी जो कभी वहां रहते थे।
आखिरी तस्वीर ने उनकी रीढ़ में सिहरन पैदा कर दी, एक पारिवारिक चित्र जिसकी पृष्ठभूमि में भूतिया आकृतियां छिपी हुई थीं। घबराकर उन्होंने वहां से निकलने की कोशिश की, लेकिन घर की कुछ और ही योजना थी। यह उन्हें इसकी भयावह गहराइयों में ले गया। ऐसा लग रहा था कि दीवारें बंद हो रही थीं और उन्होंने हंसी की आवाज़ें सुनी जो खतरनाक गड़गड़ाहट में बदल गईं। जैसे ही आधी रात करीब आई, उनकी नज़र एक बंद कमरे पर पड़ी। हताशा ने उन्हें दरवाज़ा तोड़ने पर मजबूर कर दिया। अंदर उन्हें एक पुराना, अलंकृत दर्पण मिला जिससे अप्राकृतिक चमक निकल रही थी। उनके प्रतिबिंब खुद के विचित्र, राक्षसी संस्करणों में बदल गए, उन्हें पकड़ने के लिए आगे बढ़े। अंतिम, हताश कार्य में सारा ने कुर्सी से दर्पण को तोड़ दिया। अचानक घर में सन्नाटा छा गया और दरवाज़ा खुल गया। किशोर तेजी से बाहर निकल गए, फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उस रात के बाद वे कभी भी पहले जैसे नहीं रहे। पुराने, परित्यक्त घर में जो भयावहता उन्होंने देखी थी उससे वे भयभीत हो गए। और शहरवासी सही थे, ये वास्तव में एक भूतहा घर था, एक ऐसी जगह जहां बुरे सपने हकीकत बन गए। निश्चित रूप से मैं एक दुर्घटना की कहानी साझा कर सकता हूँ। कृपया ध्यान रखें कि दुर्घटनाएं गंभीर और कभी-कभी दुखद हो सकती हैं, इसलिए सभी स्थितियों में सुरक्षा को प्राथमिकता देना आवश्यक है। एक बार की बात है, एक शांत उपनगरीय इलाके में जैक नाम का एक युवा लड़का अपने दोस्तों के साथ पिछवाड़े में खेल रहा था। वे अपनी साइकिलें चला रहे थे और अच्छा समय बिता रहे थे। हालांकि जब वे यार्ड के चारों ओर दौड़ रहे थे, जैक ने अपनी बाइक से नियंत्रण खो दिया और एक पेड़ से टकरा गया। उसने हेलमेट नहीं पहना था और टक्कर काफी दर्दनाक थी। जैक के दोस्त उसकी तरफ दौड़े और मदद के लिए पुकारे। सौभाग्य से जैक की चोटें दर्दनाक होते हुए भी जीवन के लिए खतरा नहीं थीं। उन्हें कुछ चोटें आईं और एक हाथ टूट गया, लेकिन समय और चिकित्सकीय देखभाल से वह ठीक हो जाएंगे। ये दुर्घटना आस पड़ोस के सभी बच्चों को हेलमेट पहनने के महत्व और बाइक चलाते समय सतर्क रहने की याद दिलाती है। इसने माता पिता को अपने बच्चों के साथ सुरक्षा उपायों पर चर्चा करने और यह सुनिश्चित करने के लिए प्रेरित किया कि वे बाहरी गतिविधियों से जुड़े जोखिमों को समझें। याद रखें, दुर्घटनाएं किसी के साथ भी हो सकती हैं, इसलिए सुरक्षा को प्राथमिकता देना और जब भी संभव हो उन्हें रोकने के लिए सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है। शहर के किनारे एक उजाड़, परित्यक्त हवेली में दोस्तों का एक समूह एक अंधेरी और तूफानी रात में इकट्ठा हुआ। उन्होंने उस स्थान पर किसी दुष्ट आत्मा के रहने की अफवाहें सुनी थीं, लेकिन उन्होंने इसे महज अंधविश्वास कहकर खारिज कर दिया। जैसे ही हवा तेज हुई और बाहर बारिश होने लगी, उन्होंने टॉर्च की रोशनी और घबराई हुई हंसी के साथ हवेली का पता लगाने का फैसला किया। जिस भी कमरे में उन्होंने प्रवेश किया, वह अपने स्वयं के रहस्यों को समेटे हुए लग रहा था, चरमराती फर्श से लेकर उनकी हर गतिविधि के पीछे आने वाली भयानक तस्वीरों तक। अचानक सामने का दरवाज़ा एक गगनभेदी आवाज़ के साथ बंद हो गया, जिससे वे अंदर फंस गए।
जब उन्हें एहसास हुआ कि वे अकेले नहीं हैं तो उनमें घबराहट फैल गई। घर में एक अलौकिक फुसफुसाहट गूंज उठी और छाया में भूतिया आकृतियां दिखाई देने लगीं। एक एक करके दोस्त गायब होने लगे, उनकी भयभीत चीखें एक अदृश्य शक्ति द्वारा शांत हो गईं। बचे हुए लोग डर से स्तब्ध होकर घने अंधेरे में एक साथ छिप गए, ये जानते हुए कि उनका भाग्य तय हो गया था। जैसे जैसे रात बीतती गई, द्वेषपूर्ण उपस्थिति मजबूत होती गई और हवेली स्वयं जीवंत, अप्राकृतिक तरीकों से मुड़ती और विकृत होती नजर आने लगी। जीवित बचे लोग अपनी त्वचा पर अदृश्य हाथों का ठंडा, चिपचिपा स्पर्श महसूस कर सकते थे। अंतिम, हताश कार्य में वे एक खिड़की तोड़ने और तूफानी।